Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने Binary Tree के Playlist का वीडियो नंबर 29 करने जा रहे हैं। क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर है आज का, Leetcode नंबर 863, मीडियम मार्क्ड है, but it's going to be very easy, क्योंकि बहुत सिंपल तरीके से हम इसको बनाएंगे, बहुत ही बेसिक जो हम जानते हैं उसी से बना लेंगे इस क्वेश्चन को। और ये वीडियो Approach-1 पर है, एक अलग वीडियो आएगी जिस पे दूसरे अप्रोच से भी बनाएंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। क्वेश्चन का नाम है All Nodes Distance K in Binary Tree, ठीक है। और आपको पता होगा कि codestorywithMIK के नाम से Facebook और Instagram पे अवेलेबल है हमारा पेज, और सी एस विद माइक के नाम से ट्विटर पर अवेलेबल है। It has been asked by Amazon, Ola and Flipkart. Approach-1 से आज इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि given the root of a Binary Tree, एक Binary Tree दे रखा होगा, the value of a target node, एक आपको टारगेट नोड भी दे रखा होगा, ठीक है, और एक इंटीजर के दे रखा होगा। आपको ये बोल रहा है return an array of the values of all nodes that have a distance k from the target node, ठीक है। अब आंसर किसी भी ऑर्डर में रिटर्न कर सकते हो। ये बोल रहा है कि ये जो टारगेट नोड है ना, टारगेट नोड 5 दे रखा है यहाँ पर और के टू है यहाँ पर, तो के टू का मतलब क्या हुआ कि इस टारगेट नोड पर जितने लोग दो दूरी पर हैं, के दूरी पर हैं, के की वैल्यू 2 है ना, तो दो दूरी पर जितने लोग हैं, दो एज की दूरी होनी चाहिए, वो मेरा आंसर होगा। जैसे यहाँ पर देखो, ये अगर ये मेरा टारगेट नोड है, इसका एक एज यहाँ हो गया, दूसरा एज यहाँ हो गया, तो एक बंदा ये पकड़ाया 1, ठीक है। और कौन है, ये तो एक ही एज की दूरी पर है, इसको नहीं ले सकते। एक एज, दो एज, एक आंसर हो गया 7, फिर एक एज ये और दूसरा एज ये, आंसर हो गया ये 4। तो ये तीन नोड जो मुझे दिखे ना 1 7 4, ये तीनों इस 5 से दो एज की दूरी पर हैं, एक एज, दो एज, ठीक है, एक एज, दो एज, एक एज, दो एज, तो आंसर क्या है 1 4 7। यहाँ तक क्लियर है। तो इस अप्रोच में अगर आप देखोगे तो मुझे प्रॉब्लम बस एक ही दिख रही है कि जैसे मान लो ये हमारा टारगेट नोड है, है ना, यहाँ पर एक नोड था, इधर एक नोड था, इधर एक नोड था, इधर एक नोड था, इधर एक नोड है और यहाँ पर एक और नोड है। तो ये मेरा, मान के चलो ये मेरा टारगेट नोड है, ठीक है। तो देखो अब टारगेट नोड से जो दूरी है, मतलब के मान लेते हैं 2 है, तो 2 दूरी कवर करनी है, राइट। पहले दूरी पे कौन-कौन लोग हैं, पहले दूरी पर ये लोग हैं ना, दूरी बोले तो लेवल समझ लो कि इस नोड से अगर आप लेवल बाय लेवल आगे जाओगे तो ये पहला लेवल होगा, इस पहले लेवल में ये, ये तीनों नोड मिले, लेकिन मुझे सेकंड लेवल तक जाना है, फिर सेकंड लेवल पे जाऊंगा तो ये तीनों एज कवर होंगे, तो ये सेकंड लेवल पे ये नोड मिलेंगे मुझे, है ना, ठीक है। तो आपको एक चीज़ हिंट मिल चुका होगा कि समहाउ अगर मैं इस नोड पर पहुंच गया, ठीक है, मतलब मुझे पहुंच गया क्या, ये तो इनपुट में दिया रहेगा, इस नोड से मुझे क्या करना है, K is equal to two two level तक के नोड्स को ढूंढना है, ठीक है। तो पहले लेवल पे यहाँ देखो एक दो तीन, ये लोग पहले लेवल के लोग हैं, है ना, ये पहले लेवल के लोग हैं, ठीक है। तो पहले लेवल में ये तीनों ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद जब दूसरा लेवल स्टार्ट होगा, एक दो तीन, तो ये पकड़ाएगा, ये पकड़ाएगा, ये पकड़ाएगा। तो इसका मतलब पता है क्या हुआ, अगर आप सिंपल सा बी एफ एस करोगे इस फाइव से, जो मेरा टारगेट नोड है, आप यहाँ पर सिंपल सा बी एफ एस करो, और बी एफ एस में याद है लेवल बाय लेवल ट्रैवर्स करते हैं, आपको पता होगा कि बी एफ एस में हम लेवल, एक लेवल ये किया तो फिर उसके बाद दूसरा लेवल ट्रैवर्स किया, एक एक करके सारे लेवल के नोड्स को ट्रैवर्स करते हैं। तो ठीक है, जो जब लेवल पहले लेवल जब जैसे ही मैं टू पर पहुंच जाऊंगा, मैं क्या करूंगा, जो जो उस लेवल में मेरे नोड्स हैं उनको मैं अपना आंसर मान लूँगा, ठीक है। तो जैसे मान लो अब इसमें एक ही चैलेंज है कि भाई मान लेते हैं फाइव से मैंने अगर बी एफ एस स्टार्ट किया है, तो बी एफ एस में क्यू यूज़ करते हैं ना, क्यू, ठीक है। तो पहले तो फाइव रहेगा ही ऑब्वियसली, तो फाइव से मान लेते हैं मैंने बी एफ एस स्टार्ट किया है, बट ये Binary Tree है, क्वेश्चन में दे रखा है Binary Tree है, तो मैं क्या करूँगा, मुझे इस फाइव से सिर्फ मैं इसको पकड़ सकता हूँ और इसको पकड़ सकता हूँ, ऊपर के पीछे नोड को नहीं पकड़ सकता ना, क्योंकि ऊपर जाने का रास्ता होता ही नहीं है। Binary Tree एक्चुअली में क्या होता है, एक डायरेक्टेड ग्राफ होता है ना, हर बार किसी भी नोड से आप उसके लेफ्ट चाइल्ड या तो राइट चाइल्ड पे ही जा सकते हो, ठीक है। आप वाप आप फाइव से नीचे तो जा पाओगे, है ना, सेवन और फोर तो आप ढूंढ लोगे, बट ये जो वन है ये मिस हो जाएगा, है ना, क्योंकि इसके लिए आपको पीछे जाना पड़ता है, यहाँ से यहाँ जाना पड़ता, ठीक है। तो उसका एक ही तरीका मुझे क्या दिख रहा है कि क्यों ना, ये तो डायरेक्टेड ग्राफ है ना, क्यों ना मैं इसको अनडायरेक्टेड बना दूँ। मतलब अभी क्या है कि इसका लेफ्ट और राइट चाइल्ड ही है, आप ऊपर नहीं जा सकते किसी भी नोड से, आप उसके नीचे ही जा सकते हो लेफ्ट और राइट चाइल्ड में। तो मैं क्या करूँगा कि हर किसी का Parent Pointer वाला एज बना दूंगा। जैसे फाइव है, फाइव का पेरेंट कौन है, थ्री है, तो एक एज बना दिया। वन का पेरेंट कौन है, थ्री है, इसका भी एक एज बना दूंगा। सिक्स का Parent Pointer कौन है, फाइव है। टू का Parent Pointer कौन है, फाइव है। तो सारे ये मैं उल्टा एज भी बना दूंगा। तो एक्चुअली मैं पता क्या कर रहा हूँ, इसे डायरेक्टेड ग्राफ को मैंने अनडायरेक्टेड बना दिया है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, आप ध्यान दो कि फाइव से आप उसके लेफ्ट चाइल्ड में तो जा ही सकते हो, फाइव से आप उसके राइट चाइल्ड में भी जा सकते हो, वो तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में, लेफ्ट चाइल्ड ये है, राइट चाइल्ड ये है। लेकिन अब जब मैंने ये पॉइंटर भी ऐड कर दिया तो फाइव से अब आप उसके पेरेंट में भी जा सकते हो। पेरेंट क्या है, पेरेंट ये वाला है ना, तो फाइव के पेरेंट में भी जा सकते हो। तो अगर मैं समहाउ पेरेंट वाला ये एरो जो दिखाया ना, वो मैं अगर बना दूँ, मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन आ गई कि फाइव का Parent Pointer कौन है, ठीक है, तो उसके बाद तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। उसके बाद तो मैं पूरा ट्रेवर्स कर सकता हूँ। मैं फाइव से थ्री के पास गया, फिर थ्री से तो मैं आराम से जा सकता हूँ नीचे, क्योंकि वो ऑलरेडी मेरे पास अवेलेबल है, है ना। यहाँ तक क्लियर है।
ये चीज़ तो समझ में आ गया होगा आपको। ओके, तो अभी आगे बढ़ते हैं। नाउ द क्वेश्चन कम्स कि how to get the information of parent pointer. जो Parent Pointer वाली इन्फॉर्मेशन थी वो हम कैसे स्टोर करेंगे, ठीक है। तो बहुत सिंपल है वो भी, मैं एक मैप ले लूँगा, ठीक है, और मैप में मैं यहाँ पर स्टोर कर लूँगा। और उस मैप में मैं क्या स्टोर करूँगा कि जो थ्री है उसका पेरेंट कौन है, जो फाइव है उसका पेरेंट कौन है, जो सिक्स है उसका पेरेंट कौन है, टू है उसका पेरेंट कौन है, एंड सो ऑन, ठीक है। इसी तरह मैं सबका Parent Pointer भरता चला जाऊँगा और वो भी भरना बहुत आसान है। देखो कैसे, मैं यहाँ रूट पर खड़ा हूँ, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, जैसे ही मैं रूट के लेफ्ट में, देखो मैं सिंपल सा इन ऑर्डर ट्रेवर्सल करूँगा, ठीक है। इन ऑर्डर ट्रेवर्सल सबको लिखना आता है, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखते थे कि अगर रूट मेरा नल के बराबर है तब तो रिटर्न कर जाते थे, ठीक है। उसके बाद ये आता है क्या करते थे, इन ऑर्डर रूट का लेफ्ट जाते थे और उसके बाद क्या करते थे, इन ऑर्डर रूट का राइट जाते थे, ठीक है। और बीच में उसको प्रिंट कर लेते थे अगर प्रिंट करने की बात होती थी तो, ठीक है। तो यही होता था मेरा इन ऑर्डर ट्रेवर्सल, पहले लेफ्ट गए फिर राइट गए। तो यार लेफ्ट जाने जा तो रहे हो, जैसे यहाँ यहाँ पर ना आप लेफ्ट जा रहे हो, ठीक है, तो आप लेफ्ट जाने से पहले, जैसे मान लेते हैं ये रूट है, इसका लेफ्ट फाइव है, तो ठीक है, आप फाइव के पास जाने से पहले अभी लिख दो ना कि फाइव का पेरेंट कौन है, फाइव का पेरेंट ये रूट है, तो मैं इधर ही पहले ही लिख दूंगा। इन ऑर्डर रूट का लेफ्ट जाने से पहले मैं इधर ही लिख दूंगा कि अगर रूट का लेफ्ट, ठीक है, is not equal to null, तो मैं जाऊंगा वहाँ पर, ठीक है। लेकिन जाने से पहले इन ऑर्डर रूट का लेफ्ट जाने से पहले मैं क्या करूँगा, जो मेरा मैप है, पेरेंट वाला मैप है, उसमें मैं ये लिख दूंगा कि रूट का लेफ्ट में जहाँ जा रहा हूँ ना, उसका पेरेंट मैं ही हूँ, जो कि रूट है। सिमिलरली यहाँ पर भी वही करूँगा, रूट का राइट जाने से पहले not equal to null check कर लूँगा और यहाँ पर स्टोर कर दूंगा कि पेरेंट ऑफ रूट का राइट मैं जहाँ जा रहा हूँ ना, रूट के राइट में जा रहा हूँ, तो उसका पेरेंट मैं खुद हूँ रूट, ठीक है। तो वो इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ स्टोर कर लूँगा। जैसे फाइव का पेरेंट थ्री है, ठीक है, फिर मैं फाइव के पास आया, फिर फाइव से मैं सिक्स जा सकता हूँ और टू भी जा सकता हूँ, ठीक है। तो फाइव से सिक्स जाने से पहले मैं यहाँ लिख दूंगा कि सिक्स का पेरेंट ये खुद फाइव है, ठीक है। फिर फाइव से जब टू जाऊँगा तो मैं लिख दूंगा कि टू जाने से पहले टू का पेरेंट फाइव है। यहाँ तक क्लियर है? तो ये इन्फॉर्मेशन हमें आसानी से मिल जाएगी। मैं सिंपली एक इन ऑर्डर ट्रेवर्सल से ये इन्फॉर्मेशन ले आ सकता हूँ। Okay,
Now the next question comes कि हाउ लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल, जो मैंने बताया था ना लेवल बाय लेवल ट्रेवर्स करेंगे, वो कैसे हेल्प करेगा, क्योंकि हमें Parent Pointer तो मिल गया है कि थ्री से मैं फाइव भी जा सकता हूँ और फाइव से मैं थ्री भी जा सकता हूँ। सिमिलरली फाइव से सिक्स और सिक्स से फाइव जा सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, ये भी कर सकता हूँ एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये हमें मिल चुका है, Parent Pointer की जानकारी भी मिल गई है।
Let's let me draw all the parent pointer, ठीक है। अब यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हमारा ट्री कुछ ऐसा दिख रहा होगा, ठीक है। मेरे पास ये जानकारी भी मिल चुकी है। अब देखो B F level order traversal कैसे करते थे, यानी कि बी एफ एस कैसे करेंगे, हम क्यू से करेंगे। तो क्यू कैसे हेल्प करेगा वो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था पिक्चराइज करके, कि मैं लेवल बाय लेवल ट्रेवर्स करूँगा। मतलब मैं सबसे पहले क्यू में फाइव को डाल दूंगा, फाइव वाले नोड को, ठीक है। इसको मान लेते मैंने पॉप किया, इसको मैंने पॉप कर लिया। अब फाइव ये है, ठीक है। अभी क्यू का साइज़ कितना था, वन था ना, जब पहले फाइव था तो क्यू का साइज़ वन था, यानी कि करंट लेवल में सिर्फ एक ही एलिमेंट है। ये पहला लेवल है ना, जीरोथ लेवल है ये, राइट। तो इसमें सिर्फ एक एलिमेंट, तो एक बार में एक पूरा का पूरा लेवल मुझे प्रोसेस करना है। तो याद करो बी एफ एस का वही वाला इसमें कोड लगाएंगे, while not of queue dot empty. मैंने कल ही एक क्वेश्चन में आपको बताया था ना कि जब भी किसी क्वेश्चन में, बी एफ एस वाले क्वेश्चन में लेवल रिलेटेड कुछ हेल्प चाहिए हो तो हम बी एफ एस का ये वाला तरीका लिखते हैं। याद करो मैंने क्या बोला था, इंट एन, पहले एन निकाल लेंगे कि करंट लेवल का क्या साइज़ है, ठीक है। फिर वाइल एन माइनस माइनस करके उस लेवल के सारे एलिमेंट्स को प्रोसेस करेंगे, है ना। ये मैंने आपको कल ही, कल आई थिंक कल या किसी वीडियो में बताया था कि बी एफ एस का कौन सा अप्रोच क्या कब लिखना होता है, ठीक है। तो आज भी हम वही वाला अप्रोच लिखेंगे। तो अभी देखो क्यू का साइज़ कितना है, फाइव है, यानी कि n is equal to one है, तो एक ही बार चलेगा हमारा वाइल लूप, ठीक है। तो उस एक बार में मैं क्या करूँगा, मैं उस बार में ये करूँगा कि भाई फाइव का लेफ़्ट चाइल्ड है क्या, यस फाइव का लेफ़्ट चाइल्ड है, तो नेक्स्ट लेवल के लिए इसको ये डाल दिया सिक्स। फाइव का राइट चाइल्ड है, यस फाइव का राइट चाइल्ड भी है। फाइव का पेरेंट है, यस फाइव का पेरेंट भी है थ्री, और तीनों नॉन विजिटेड भी हैं अभी, राइट, तीनों नॉन विजिटेड हैं। अब नॉन विजिटेड की बात मैं क्यों कर रहा हूँ वो आपको थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा, ठीक है। सिक्स टू थ्री तो डाल दिया। अब इस लेवल पे, ये पहला लेवल है मेरा, राइट, इस लेवल पे कितने एलिमेंट है, तीन एलिमेंट है, एन इज इक्वल टू थ्री, तो तीन बार मैंने तीनों एलिमेंट को एक बार में प्रोसेस करना होगा। सिंस ये अभी फर्स्ट लेवल के हैं, मुझे सेकंड लेवल के लोग चाहिए, है ना, तो ये तो फर्स्ट डिस्टेंस वाले लोग हैं, सिक्स टू थ्री, फाइव से एक डिस्टेंस पर है ये सिक्स टू थ्री, ठीक है। तो पहले सिक्स को पॉप किया, सिक्स का लेफ्ट चाइल्ड कौन है, कोई है ही नहीं, सिक्स का राइट चाइल्ड भी कोई नहीं है, सिक्स का पेरेंट है लेकिन फाइव है, तो क्या वापस फाइव पुश कर दोगे? नहीं ना, वापस फाइव को थोड़ी पुश करना है हमें, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ विजिट मार्क कर लेंगे। तो एक विजिटेड नाम का वेक्टर ये ले लेंगे डेटा स्ट्रक्चर, फाइव विजिटेड हो चुका है तो उसको मैंने मार्क कर लिया। तो सिक्स का पेरेंट तो है, लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड तो है ही नहीं, बट सिक्स का पेरेंट है लेकिन वो विजिटेड है, इसीलिए मैं उसको क्यू में नहीं डालूंगा। अब नेक्स्ट एलिमेंट आया टू को पॉप किया मैंने, टू का लेफ्ट चाइल्ड तो है, उसको मैंने डाल दिया, वो नेक्स्ट लेवल पे आने वाला है, है ना, वो नेक्स्ट लेवल नंबर टू में आने वाला है वो बंदा। टू का राइट चाइल्ड भी है चार, उसको भी डाल दिया, वो लेवल नंबर टू का बंदा है, ठीक है। टू का पेरेंट भी है फाइव, लेकिन वो विजिटेड है तो मैं नहीं डालूंगा, ठीक है। अभी करंट लेवल वन में एक और एलिमेंट बचा हुआ है थ्री, थ्री का लेफ्ट चाइल्ड है, यस, थ्री का लेफ्ट चाइल्ड फाइव है, बट वो विजिटेड है तो मैं इसको नहीं लिखूंगा। थ्री का राइट चाइल्ड है, यस, थ्री का राइट चाइल्ड वन है, ठीक है। थ्री का पेरेंट कोई नहीं रहेगा क्योंकि ऑब्वियस बात है थ्री का पेरेंट यहाँ पर कोई है भी नहीं, ठीक है। तो थ्री का पेरेंट नहीं है, बट थ्री का लेफ्ट राइट चाइल्ड तो है, ये रहा वन, तो नेक्स्ट लेवल के लिए उसको भी ऐड कर दिया, ठीक है। अब मेरा ये वाला लेवल नंबर वन तो ख़त्म हो गया, ठीक है। अब देखो मैं जिस लेवल पर आया हूँ वो लेवल की वैल्यू के के बराबर है, के की वैल्यू टू है, मतलब मैं सेकंड लेवल पर आ गया हूँ। इसका मतलब इस सेकंड लेवल में जितने भी एलिमेंट्स हैं वही मेरा आंसर होगा। तो मैं क्या करूँगा, बी एफ एस से बाहर निकल जाऊँगा और क्यू में जितने एलिमेंट्स अभी दिख रहे हैं वही मेरा आंसर होगा। तो मैं क्यू के सारे एलिमेंट निकाल के यही मेरा आंसर रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। As simple as that. Simple सा, एक्चुअली में बी एफ एस तो बहुत सिंपल है, पर उससे पहले जो Parent Pointer वाला था ना वो हमें पता करना था। और वो एक्चुअली मैं Parent Pointer वाला इंट्यूशन मेरे दिमाग में इसलिए आया क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, मैं लिमिटेड हूँ क्योंकि मैं पीछे नहीं जा पा रहा था। लेकिन अगर ये नॉर्मल सा ग्राफ होता, अनडायरेक्टेड ग्राफ होता, तो तब तो मैं इजीली ट्रैवर्स कर सकता था कि फाइव का नेबर थ्री है, फाइव का नेबर सिक्स है, फाइव का नेबर टू है। बट मैं क्यों नहीं कर पा रहा था, क्योंकि फाइव से थ्री तक जाने का कोई तरीका ही नहीं था। तो मैंने क्या किया, एक पॉइंटर ऐड कर दिया फाइव से थ्री जाने का। थ्री से वन जा सकते थे लेकिन वन से भी थ्री का डाल कर दिया, एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये मेरा एक अप्रोच हो गया और इसी अप्रोच से इस वीडियो में हम इसको सॉल्व करते हैं। तो जो अभी कहानी सुनाई है सेम स्टोरी से बस कन्वर्ट करना है कोड में। अब जल्दी से इसका कोड स्टार्ट करते हैं। तो चलो जल्दी से इसका कोड फिनिश कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने बताया था कि हम पेरेंट को स्टोर करने के लिए किस में स्टोर करेंगे, एक मैप ले लेंगे, अनऑर्डर्ड मैप, उसमें हर नोड का पेरेंट कौन है वो लिखेंगे, ठीक है। और पेरेंट को स्टोर करने के लिए मैंने बोला था कि मैं सिंपल सा इन ऑर्डर लिख लूँगा, ठीक है। इसमें मैं ट्री नोड एस्ट्रिस्क रूट भेजूँगा और सेम वही पुराना इन ऑर्डर वाला कोड लिखूंगा। अगर रूट नल है तो रिटर्न कर दूँगा, और अगर रूट का लेफ्ट अवेलेबल है, ठीक है, is not equal to null, तो मैंने क्या बोला कि मैं यहाँ पर एम पी की जगह पेरेंट नाम रख देता हूँ, ज़्यादा क्लियर लगेगा। पेरेंट ऑफ रूट का लेफ्ट वो कौन होने वाला है, खुद रूट है ना। रूट का अगर लेफ्ट अवेलेबल है तभी, है ना, तो फिर इन ऑर्डर कॉल करेंगे रूट के लेफ्ट के लिए। सिमिलरली वही मैं करूँगा कि रूट के कि रूट का राइट चेक करूँगा, और अगर रूट का राइट नल नहीं है तो रूट का राइट का पेरेंट खुद रूट होगा और इन ऑर्डर कॉल कर दिया रूट के राइट के लिए। सेम चीज़ कर दिया, यहाँ पर मेरा Parent Pointer पॉपुलेट हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पेर, हमारा पेरेंट जो मैप है वो कुछ ऐसा दिखेगा कि फाइव का पेरेंट थ्री है, सिक्स का पेरेंट टू है, एंड फोर का पेरेंट टू है एंड सो ऑन, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर दिख रहा होगा। बट आप ये, ये चीज़ सोचो, आपको मन में ये आ रहा होगा ना कि मान लेते हैं कि यहाँ पर देख रहे हो, इधर ध्यान दो, ये वन कॉमा ज़ीरो हो सकता है इस ज़ीरो की जगह दोबारा फोर आ जाए, ठीक है, तो ये तो अपडेट हो जाएगा, फोर का पेरेंट वापस से वन कर दोगे। बट क्वेश्चन में दे रखा है कि डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ है सारे, देखो यहाँ पर all the values noded well are unique, तो कभी भी डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं आएगा। तो फोर का पेरेंट यहाँ पर अगर टू है तो वो हमेशा टू ही रहेगा, अपडेट नहीं होगा ये। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो ये तो हमने कर लिया, ये फंक्शन लिख दिया, ये मेरा Parent Pointer इसने मेरा सबसे बड़ा वाला काम इसने कर दिया, ठीक है। अब मैं आता हूँ मेन फंक्शन में, मैं एक वेक्टर ऑफ इंट रिजल्ट नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ, ठीक है, और फंक्शन इन ऑर्डर कॉल कर दूंगा। ये क्या करेगा, मेरा पेरेंट को अपडेट कर देगा ना, पेरेंट को पॉपुलेट कर देगा। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद मैं अपना normal B F S call कर सकता हूँ। बी एफ एस कॉल कर दो, उसमें टारगेट बता दो कौन सा टारगेट नोड है, ठीक है, कितना लेवल वाले बंदों को उठाना है, के की वैल्यू क्या है, और रिजल्ट वेक्टर, लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर देंगे, ठीक है। तो नॉर्मल बी एफ एस लिखते हैं, ठीक है, ट्री नोड एस्ट्रिस्क टारगेट, और क्या क्या है, इंट के है, और vector of int and result है। यहाँ तक क्लियर है। अब वही पुराना कोड हमेशा की तरह जो हम करते थे अपना बी एफ एस लिखने के लिए, ठीक है। सबसे पहले क्यू में पुश कर दिया किसको, टारगेट को, इसी से स्टार्ट करना है, और क्यू में जैसे ही पुश कर दिया है तो हमें मार्क करना पड़ेगा इसको विजिटेड, ठीक है। तो अनऑर्डर्ड सेट ले लिया, इंट का ले लिया, और उसमें इसका नाम विजिटेड रख लेते हैं, ठीक है। और सारे नोड यूनिक वैल्यूज़ के होंगे, इसीलिए अनऑर्डर्ड सेट में मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ। तो मैंने क्या किया, visited dot insert target node जो है उसकी वैल्यू डाल दी कि भाई ये वाला विजिटेड है, ठीक है। अब वही सेम कोड वाइल क्यू जब तक एम्प्टी नहीं हो जाता, int n is equal to queue dot size while n minus minus, यही वाला बी एफ एस हमें लिखना था, ठीक है। बट उससे पहले मैं यहाँ पर पहले ही चेक कर लूँगा कि अगर मेरा जो करंट लेवल है int level is equal to zero है अभी स्टार्टिंग में, अगर मेरा current level is equal to is equal to K के बराबर हो गया तो मैं ब्रेक कर जाऊँगा, मैंने यही बोला था। या तो अलग से लेवल लेने की ज़रूरत नहीं है, के को ही माइनस करते चलेंगे। के अगर ज़ीरो हो गया मतलब दो लेवल हमने क्रॉस कर लिया तो मैं ब्रेक कर जाऊँगा इधर से, ठीक है। इसके बाद तो वही नॉर्मल बी एफ एस का कोड है, temp is equal to queue dot front queue dot pop, ठीक है। सबसे पहले क्या देखेंगे कि टेम्प ना बोल के करंट बोलो इसको, कि अगर करंट का left is not equal to null है, ठीक है, और वो विजिटेड नहीं होना चाहिए, and and not of Not of visited dot count से भी पता चल जाता है कि वो विजिटेड है कि नहीं। तो करंट का लेफ़्ट का वैल्यू अगर वो मेरे विजिटेड सेट में नहीं है मतलब वो विजिटेड नहीं रहा होगा, तो क्यू डॉट पुश करंट का लेफ़्ट, ठीक है। और उसको विजिटेड मार्क भी कर लेते हैं, विजिटेड डॉट इंसर्ट करंट का लेफ़्ट का वैल्यू कि ये विजिट हो चुका है। सिमिलरली करंट का राइट देखेंगे और करंट का पेरेंट देखेंगे, है ना। तो पहले तो ये हो गया मेरा राइट चाइल्ड के लिए, तो यहाँ पर हर जगह राइट लिख देता हूँ, राइट, इधर भी राइट, यहाँ पर भी राइट, इधर भी राइट, ठीक है। और यहाँ पर देखो पेरेंट निकालना होता था ना, पेरेंट ये था मेरा लेफ्ट चाइल्ड के लिए। अब देखो पेरेंट कैसे निकालते थे भाई, पेरेंट, एक सेकेंड, हाँ, पेरेंट डॉट फाइंड या तो काउंट कर लो कि जो करंट है, है ना, ये मेरे मैप में प्रेजेंट है कि नहीं, मतलब मैप में प्रेजेंट है मतलब उसका उसका पेरेंट मेरे पास होगा, ठीक है। And and not of visited, वो विजिटेड नहीं होना चाहिए वो वाला पेरेंट, है ना, पेरेंट ऑफ कर का वैल्यू, ठीक है। अगर पेरेंट ऑफ काउंट कर, इसका मतलब क्या हुआ कि पेरेंट वाले मैप में इस कर की वैल्यू प्रेजेंट है, मतलब इसका पेरेंट अवेलेबल होगा इस कर का, ठीक है। बट वो पेरेंट जो है उस कर का वैल्यू, है ना, देखो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, parent of cur will be equal to क्या होगा, पेरेंट ऑफ कर, है ना, इस करंट वाले का पेरेंट होगा ना, ये जो भी होगा, तो वो प्रेजेंट होना चाहिए मैप में, और उसकी वैल्यू पेरेंट ऑफ कर की वैल्यू, तो पेरेंट ऑफ कर की वैल्यू विजिटेड नहीं होनी चाहिए, है ना। विजिटेड नहीं है तो चलो उसको डाल देते हैं, पहले तो ये, अ, इसको डाल देते हैं अपने क्यू में, पेरेंट ऑफ कर क्यू में डाल दिया, और उसकी वैल्यू को विजिटेड मार्क करने के लिए यहाँ पर विजिटेड वाले वेक्टर में, अ, अ, सेट में डाल दिया, ठीक है। और जैसे ही ये लेवल ख़त्म होगा, एन माइनस माइनस वाला लूप ख़त्म होगा, तो के माइनस माइनस कर दूंगा कि एक लेवल ख़त्म हो गया। अब लास्ट में कुछ नहीं करना है, जैसे ही मैं बाहर निकलूँगा तो मेरा लास्ट लेवल वाला सारा, अ, एलिमेंट क्यू में प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, उसको क्यू से निकाल के उसको पॉप कर दूंगा और अपने रिजल्ट में उसकी वैल्यू डाल दूंगा, टेम्प डॉट वैल, ठीक है। यही है जो बताया था, बिल्कुल वही किया है। और हमने पूरे ट्री को दो बार ट्रैवर्स किया है ना, एक बार यहाँ पर और एक बार यहाँ पर, तो ट्वाइस ऑफ एन है एक्चुअली में, जहाँ पर एन क्या है, number of nodes in the tree. तो लीनियर सोल्यूशन ही है, बट दो बार हमने ट्री को ट्रैवर्स किया है। सबमिट करके देखते हैं, let's see if able to pass all the test cases. Indeed yes, काफ़ी अच्छा सोल्यूशन है, थ्री मिली सेकेंड में सॉल्व हो गया। कोई भी डाउट होता है raise it in the comment section, I try to help you out. See you in the next video, thank you.